Hello dear students, welcome to the English classes of Sajid sir. Students, upon report writing सीख रहे थे और report writing में अब तक अपन कुछ टॉपिक्स पे report सीख चुके हैं। उम्मीद करता हूं कि जितनी वीडियोस मैंने report writing से रिलेटेड यूट्यूब पे अपलोड की है उन सभी वीडियोस को आपने वॉच कर लिया होगा। अगर आपने अभी तक उन वीडियोस को वॉच नहीं किया है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उन सभी वीडियोस के लिंक्स डाल रहा हूं, वहां से आप उन वीडियोस को एक एक करके वॉच कर लेना और साथ ही अपनी कॉपी के अंदर नोट कर लेना। उसके बाद स्टूडेंट्स आज की वीडियो के बारे में चर्चा करें तो स्टूडेंट्स आपको बता देता हूं कि आज की वीडियो में भी अपन report सीखने वाले हैं और report जिस टॉपिक पे अपन सीख रहे हैं वो एग्ज़ाम के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। 2021 में जो एग्ज़ाम होगा उसके लिए इम्पोर्टेंट रहने वाला है और वह जो टॉपिक है वो है रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन या INDEPENDENCE DAY FUNCTION। Students आपको बता देता हूँ कि ये रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन या INDEPENDENCE DAY FUNCTION, ये जो report है ये सेम जो अपन ने पहले annual function वाली जो report पढ़ी थी उसी के अकॉर्डिंग यानी लिखी जाएगी। लेकिन आपको ये भी बता देता हूँ कि annual function वाली जो report है वो 2020 के अंदर एग्ज़ाम में आ चुकी है, तो इस बार annual function की आने की संभावना कम है। इस बार अगर फंक्शन से रिलेटेड कोई report पूछी जाती है तो सबसे ज़्यादा जो एग्ज़ाम में पूछे जाने की संभावना रहती है वो रहेगी रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन या INDEPENDENCE DAY FUNCTION। लगभग annual function जैसी है, लेकिन रिपब्लिक day function के अब की बार आने की संभावना है, इसलिए मैं आपको अलग से करवा रहा हूं ताकि एग्जामिनर को कहीं पर भी ये मौका न मिले कि आपके 7 नंबर में से यानी कि 1 नंबर भी यानी वो काट ले। तो आप इस report को, इस वीडियो को लास्ट तक यानी कि ज़रूर यानी कि वॉच करना, अपनी कॉपी के अंदर नोट करना, अच्छे से लर्न करना, एग्जाम के अंदर पूछे जाने की पूरी पूरी यानी कि ये संभावना रहेगी। चलो अपन स्टार्ट करते हैं। तो जैसे कि स्टूडेंट्स अपन पहले पढ़ चुके हैं, कोई भी आप report स्टार्ट करते हो तो सबसे पहले उस report का टाइटल कैपिटल लेटर के अंदर लिखोगे। तो अपन टाइटल लिख रहे हैं seventy second Republic Day celebration. उसके बाद अपन ने क्या कर लिया, उसको अंडरलाइन कर दिया। अगर INDEPENDENCE DAY FUNCTION आ जाए तो रिपब्लिक डे की जगह आप क्या कर देना, उस फंक्शन INDEPENDENCE DAY FUNCTION कर देना। अगर आपको ये नहीं पता है कि ये कौन सा रिपब्लिक डे है, सेवेंटी सेकेंड है या थर्ड है, तो आप ये मत लगाइए, सेवेंटी सेकेंड लगाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको पता है कि ये सेवेंटी सेकेंड यानी बहत्तरवां रिपब्लिक डे है तो आप ज़रूर लिखिए, ताकि एग्जामिनर है, कॉपी चेक करने वाला है, वो थोड़ा इम्प्रेस हो जाए और उसे लगे कि वास्तव में उसे पूरी यानी कि रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन के बारे में यानी कि जानकारी है। तो टाइटल लिखा आपने सबसे पहले, उसके बाद आप क्या करोगे, जो Report लिख रहा है वो बाई लगा करके अपना नाम लिख देगा। जैसे REPORT लिखने वाला कौन है, बाई राहुल, उसके बाद कोमा लगाइए और राहुल कौन है, स्टूडेंट रिपोर्टर है। ठीक है स्टूडेंट्स, इतने में आपको कोई दिक्कत नहीं हुई होगी। अब आप एक लाइन छोड़ोगे और जो अपन ने पहले REPORT की थी अब तक अपन जो करते हैं सेम उसी अकॉर्डिंग REPORT स्टार्ट करेंगे। सबसे पहले नेम ऑफ the palace, जिस जगह की ये REPORT है उसका नाम लिखोगे। तो कहाँ की ये REPORT है, रिपब्लिक डे सेलिब्रेशन बाडेट के अंदर किया गया, तो आप बाडेट लिख दीजिए। उसके बाद कोमा लगाइए और कोमा लगाने के बाद आप यहाँ पे क्या लिखोगे, यानी कि राइटिंग डेट, जिस तारीख को REPORT लिखी जा रही है वो तारीख लिख दोगे, जैसे 27 जनवरी 2020 को ये REPORT लिखी जा रही है। अब उसके बाद डैश लगाइए और डैश लगाने के बाद आप क्या करोगे, REPORT स्टार्ट करोगे। REPORT स्टार्ट करने का वही अपना यानी कि फंडा रहेगा कि जो टाइटल दे रखा है उसी से आप शुरुआत कर दो। जैसे अपन शुरुआत करते हैं the seventy second Republic Day was celebrated, या इंडिपेंडेंस डे आ जाए तो इंडिपेंडेंस डे वॉज सेलिब्रेटेड कि जो भी यानी कि टाइटल है वो आप लिख दोगे कि बहत्तरवा यानी रिपब्लिक डे है, गणतंत्र दिवस है, वो सेलिब्रेट किया गया with great pomp and show, मतलब बड़े धूम धड़ाके से यानी कि इसको बहत्तरवा जो रिपब्लिक डे जो था उसको सेलिब्रेट किया गया। ग्रेट पॉम्प एंड शो मतलब बड़े धूमधाम से और दिखावे के साथ। कहाँ सेलिब्रेट किया गया, अब उस जगह का नाम दे दीजिए, बाडेट में है तो in Adarsh government senior secondary school Badet. अब ऑन कितने तारीख को, अब सबको पता है कि रिपब्लिक डे है वो 26 जनवरी को एवरी ईयर यानी सेलिब्रेट किया जाता है, तो ऑन 26 जनवरी 2020। तो इतने में मेरे हिसाब से कोई दिक्कत नहीं है, आप कर लोगे। उसके बाद आप क्या करोगे, अब देखिए रिपब्लिक day function है तो अपन स्कूल बिल्डिंग को यानी सजाते हैं। The whole school building was beautifully decorated on this occasion, कि इस अवसर पे पूरा का पूरा जो स्कूल बिल्डिंग था उसको सुंदर ढंग से सजाया हुआ था। किससे सजाया गया था, विद यानी बैलून से यानी सजाया गया था, फ्लावर से सजाया गया था, वो आप ही लिख सकते हो। ठीक है स्टूडेंट्स, तो अपन ने क्या लिखा कि the seventy second Republic Day जो था वो सेलिब्रेट किया गया with great pomp and show, बड़े धूम धड़ाके और दिखावे के साथ। कहाँ, Adarsh government senior secondary school Badet में। कितने तारीख को, 26 जनवरी को। अब क्या किया गया, द होल स्कूल बिल्डिंग है वॉज ब्यूटीफुली डेकोरेटेड, उसे बहुत ही सुंदर ढंग से सजाया गया इस अवसर पे। अब क्या लिखोगे, द फंक्शन स्टार्टेड, कि फंक्शन की शुरुआत हुई एट नाइन ए एम, नौ बजे। फंक्शन की क्या हुई, शुरुआत हुई 9 बजे with welcoming of the chief guest, यानी कि चीफ गेस्ट के स्वागत के साथ ही, जो मुख्य अतिथि आए उसके स्वागत के साथ ही क्या किया गया, यानी फंक्शन की शुरुआत की गई। और द चीफ गेस्ट कौन थे, अब देखिए the chief guest of the function, function के जो मुख्य अतिथि थे was the sarpanch of the village, गांव के जो सरपंच थे जो कि बाडेट के सरपंच कौन है, मिसेस संतोष देवी, उनके स्वागत के साथ यानी कि क्या हुआ, फंक्शन की शुरुआत हुई। तो इस तरह से आप लिख देना कि फंक्शन है वो शुरू हुआ नौ बजे, किसके साथ ही, जो चीफ गेस्ट आए उसके वेलकम के साथ ही, और चीफ गेस्ट कौन थे, गांव के सरपंच मिसेज संतोष देवी। अब आप आगे क्या लिखोगे, जस्ट एज शी होइस्टेड, जैसे ही उसने होइस्टेड किया, फहराया, द नेशनल फ्लैग, राष्ट्रीय ध्वज को फहराया, राष्ट्रीय झंडे को फहराया, all stood up in attention, सारे के सारे खड़े हो गए, इन अटेंशन मतलब सावधान मुद्रा में, एंड सेंग, और उन्होंने गाया, द नेशनल एंथम गाया, राष्ट्रगान गाया। राष्ट्रगान कौन, कौन सा है हमारा, जनगण मन, ये गाया इन यूनिजन, एक स्वर में, एंड सैल्यूटेड, और सलामी दी नेशनल फ्लैग को ऑफ इंडिया, यानी इंडिया की जो राष्ट्रीय जो ध्वज है उसको सलामी दी। तो स्टूडेंट्स आप किस तरह से लिखोगे कि वेलकम के साथ ही, यानी जो चीफ गेस्ट थे गांव के, उनके वेलकम के साथ ही प्रोग्राम की शुरुआत हुई, और जैसे ही उस चीफ गेस्ट ने ध्वज को होइस्ट किया, फहराया, तो सब के सब खड़े हो गए इन अटेंशन, सावधान मुद्रा में, और उन्होंने सबने क्या गाया, सेंग द नेशनल एंथम मतलब राष्ट्रगान गाया। और हमारा राष्ट्रगान क्या है, जनगण मन, ये हमारा राष्ट्रगान है। इन यूनिजन मतलब एक स्वर में, एंड सैल्यूटेड, और हमने सलामी दी नेशनल फ्लैग ऑफ इंडिया मतलब इंडिया का जो राष्ट्रीय ध्वज है उसके। ठीक है स्टूडेंट्स, अब क्या लिखोगे, आफ्टर डेट, इसके बाद राष्ट्रगान के बाद क्या हुआ, देखिए the students performed a parade, students ने क्या परफॉर्म की, परेड परफॉर्म की। ठीक है, परेड यानी कि की, it was a spectacular sight, और ये क्या था, बड़ा ही शानदार यानी दृश्य था, टू वॉच देम यानी कि उनको यानी कि देखना, मूविंग इन परफेक्ट फॉर्मेशन, जो कि मूव कर रहे थे, गति कर रहे थे बड़ी परफेक्ट यानी कि फॉर्म के साथ, परफेक्ट यानी ढंग के साथ। तो कहने का मतलब क्या है, आफ्टर डेट, इसके बाद क्या हुआ, जनगण मन के बाद क्या हुआ, स्टूडेंट्स ने performed a parade, parade perform की, और ये क्या था, it was a spectacular sight, और ये क्या था, ये एक शानदार यानी कि दृश्य था, टू वॉच देम, उनको परेड करते हुए देखना यानी कि बड़ा ही शानदार लग रहा था, जो कि moving in perfect formation, parade जो कर रहे थे, परेड करते हुए जो गति कर रहे थे वो बड़े परफेक्ट फॉर्मेशन में, परफेक्ट यानी कि, यानी कि वो फॉर्म में क्या कर रहे थे, ढंग से यानी वो क्या कर रहे थे, मूव कर रहे थे। तो ये बड़ा ही यानी शानदार लग रहा था। उसके बाद क्या लिखोगे, then the cultural activities began, उसके बाद क्या हुआ, परेड के बाद सांस्कृतिक जो एक्टिविटीज़ थी वो शुरू हुई।
Several entertaining performance were given, और अनेक मन, जो एंटरटेनिंग परफॉर्मेंस जो थी वो दी गई। Everyone enjoyed a lot, प्रत्येक जन जन जो थे उन्होंने बहुत ज़्यादा आनंद लिया। और देन उसके बाद क्या हुआ, the chief guest made an impressive speech, मुख्य अतिथि ने बड़ा ही इम्प्रेसिव भाषण दिया। एंड मोटिवेटेड, और उन्होंने क्या किया, मोटिवेट किया द स्टूडेंट्स को फॉर देयर स्टडीज, उनकी पढ़ाई के लिए। सी आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड, और उसने क्या किया, उसने डिस्ट्रीब्यूट किया, बांटे प्राइजेज, मतलब इनाम बांटे टू द पार्टिसिपेंट्स, जो यानी पार्टिसिपेंट्स थे, प्रतियोगी थे, यानी जिन्होंने भाग लिया उसको उन्होंने क्या किया, चीफ गेस्ट ने प्राइजेज भी बांटे। द फंक्शन एंडेड, फंक्शन की समाप्ति हुई सफलतापूर्वक कितने बजे, ग्यारह बजे। और प्रिंसिपल ने थैंक्ड एवरीबडी, सबको धन्यवाद कहा for making the programme successful, यानी प्रोग्राम को सफल बनाने के लिए। तो स्टूडेंट्स इस तरह से अपनी ये REPORT रही। अगर आपने स्क्रीनशॉट नहीं लिया है तो आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। अब दोबारा थोड़ा सा बता देता हूँ कुछ लाइनों में, अगर आपको दिक्कत हो तो देखिए मैं इसका केवल हिंदी ट्रांसलेशन बता देता हूँ कि सेवेंटी सेकेंड रिपब्लिक डे जो था वो सेलिब्रेट किया गया ग्रेट पॉम्प एंड शो के साथ, बड़े धूम धड़ाके के साथ, Adarsh government senior secondary school Badet में 26 जनवरी 2020 को। इस अवसर पे क्या किया गया था, पूरी स्कूल बिल्डिंग को ब्यूटीफुली डेकोरेट किया गया था। ठीक है, फंक्शन की स्टार्ट हुई, शुरुआत हुई नाइन ए एम को with welcoming of the chief guest, chief guest के स्वागत के साथ ही। और मुख्य अतिथि कौन थे, यानी कि sarpanch of the village Mrs Santosh Devi, ये मुख्य अतिथि थे। और जैसे ही सी होइस्टेड, मतलब इस सरपंच साहिबा ने यानी कि ध्वज को फहराया, नेशनल फ्लैग को, तो सारे स्टूडेंट खड़े हो गए अटेंशन सावधान मुद्रा में। और क्या गाया सबने एक स्वर में, जनगण मन, राष्ट्रीय यानी जो गान है हमारा वो गाया, और सैल्यूटेड नेशनल फ्लैग, और नेशनल फ्लैग को यानी कि सलामी दी। उसके बाद स्टूडेंट्स ने परेड परफॉर्म की, और ये बड़ा ही क्या था यानी कि शानदार यानी कि दृश्य था उन्हें देखना, और जो कि वो क्या कर रहे थे, मूविंग इन परफेक्ट फॉर्मेशन, गति कर रहे थे, परेड करते हुए आगे बढ़ रहे थे, बड़ी यानी कि परफेक्ट यानी कि फॉर्म के अंदर। उसके बाद कल्चरल एक्टिविटीज शुरू हुई, बहुत सारे एंटरटेनिंग यानी परफॉर्मेंस है वो दिए गए, सब के सब यानी कि हैप्पी थे, आनंद लिया। और उसके बाद लास्ट में यानी कि प्रोग्राम होता है तो चीफ गेस्ट क्या करता है, स्पीच देता है। तो चीफ गेस्ट ने क्या दिया, इम्प्रेसिव स्पीच दिया और मोटिवेट किया स्टूडेंट्स को पढ़ाई के लिए। और उन्होंने सी आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड। अब देखिए, अब चीफ गेस्ट यानी लेडी है तो यहाँ पे सी कर देंगे, अगर पुरुष है तो ही कर देंगे। तो सी आल्सो डिस्ट्रीब्यूटेड, और उन्होंने क्या डिस्ट्रीब्यूटेड की, प्राइजेज यानी कि बांटे किसको, पार्टिसिपेंट्स को, और स्वीट्स बांटी, ये भी आप लिख सकते हो। और फंक्शन का एंडेड हुआ सफलतापूर्वक 11 बजे, और प्रिंसिपल साहिब ने यानी सबको धन्यवाद कहा प्रोग्राम को सफल बनाने के लिए। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो आप लाइक ज़रूर कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दीजिए, दोस्तों में शेयर्स कर दीजिए। Thank you very much.